राजनीति में कांग्रेस की एक और टेंशन है। एंटी मोदी मोर्चे में सीट शेयरिंग का मामला बुरी तरह फंस गया है। न संयोजक का नाम फाइनल हो पाया है और न सीटों का बंटवारा हो रहा है। पता यह लगा कि mamata banerjee, nitish kumar और akhilesh yadav ने सीटों के बंटवारे के मुद्दे पर कांग्रेस की कमेटी से बात करने से इनकार कर दिया है। इसलिए मजबूरी में अब कांग्रेस की तरफ से कल इंडिया ब्लॉक के लीडर्स की मीटिंग बुलाई गई है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए यह मीटिंग कल सुबह साढ़े ग्यारह बजे होगी और चर्चा यह है कि इस मीटिंग में कांग्रेस india alliance के अध्यक्ष के तौर पर मल्लिकार्जुन खड़गे और कन्वीनर के तौर पर nitish kumar के नाम का प्रस्ताव रखेगी। कांग्रेस ने यह बीच का रास्ता निकाला है क्योंकि nitish kumar कन्वीनर बनने पर अड़े हुए हैं, लेकिन ममता इसके लिए राजी नहीं है। क्योंकि ममता ने प्रधानमंत्री पद के लिए मल्लिकार्जुन खड़गे को प्रोजेक्ट करने का सुझाव दिया था, इसलिए कांग्रेस ने दोनों को मनाने के लिए यह फॉर्मूला निकाला है। कल होने वाली मीटिंग में सीट शेयरिंग पर भी चर्चा होगी, लेकिन कल फैसला क्या होगा ये कोई नहीं कह सकता। आज जो हालात हैं उसे देखकर लगता है कि कम से कम सीट शेयरिंग के मामले में बात बनेगी, इसकी उम्मीद कम है, क्योंकि बिहार,..पंजाब,बंगाल और यूपी में सीटों का झगड़ा आज एक बार फिर सामने आया। बिहार में जेडीयू के नेताओं ने साफ-साफ कह दिया कि जेडीयू 17 सीटें लड़ेगी, क्योंकि पिछले इलेक्शन में भी इतनी सीटों पर जेडीयू के उम्मीदवार खड़े थे और उनमें से 16 जीत गए थे। इसलिए 17 सीटों से बात शुरू होगी, उससे कम पर समझौता होना मुश्किल है।
ये हम तो 16 हमारा सीटिंग है ना, 17 सीटों पे लड़े हैं, सब बहुत कम वोटों से हारे हैं। सब, अ, किशनगंज की भी सीट बहुत कम ही वोट से हम लोग हारे हैं, इसलिए हम लोग को लगता है कि 17 सीटों पर हम लोग लड़े थे, 17 सीटों पर लड़ना चाहिए। वो सब कोई अपना अपने तरीके से अपने अपने सीटों के लिए, अपनी सीटों को बढ़ाने के लिए हर एक पॉलिटिकल पार्टी प्रयास करता है। अभी तो देखना है कि किसका जनाधार है, किसके वोट बैंक से किसको फायदा होगा, क्या होगा, वो तो परिस्थितियां जो लोग बैठेंगे वो लोग आर्गूमेंट करेंगे, बैठ के बात करेंगे।
चूंकि नीतीश की पार्टी ने अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है, इसलिए अब गठबंधन में शामिल वामपंथी दलों ने भी अपनी नई मांग सामने रख दी है। सीपीआई माले के नेता रामबली यादव ने कहा, उनकी तैयारी तो 40 की 40 सीटों पर है, लेकिन अलायंस है, इसलिए कम से कम 5 सीटें तो लेफ्ट को मिलनी चाहिए। रामबली यादव ने कहा, अब पिछले चुनाव की बात नहीं होनी चाहिए क्योंकि वक्त बदल चुका है। 2019 में नीतीश बीजेपी के साथ थे, अब वो महागठबंधन में हैं, इसलिए उनकी 17 सीटों की मांग जायज नहीं हो सकती।
दावा का दौर चल रहा है, जिनकी जहां पकड़ है, जिनकी जहां पहुंच है, वो सीटों का दावा कर रहे हैं। इसी में भाकपा माले ने पांच सीटों का पेशकश किया है और ये पांच सीट के लिए हम लोग मांग रहे हैं कि भाई पांच सीट हम लोग को दीजिए। ऐसे तो हमारी जो तैयारी है बिहार के 40 के चालीसों सीट पर है। जदयू अगर वो कह रही है, सच में वो जदयू 15 सीट जीत गई है, 16 सीट, लेकिन वो तब जीती है जब वो एनडीए गठबंधन में जदयू थी और उनके साथ भारतीय जनता पार्टी, लोजपा, ये सब लोग थे। भाजपा और लोजपा को अगर बाहर कर दिया जाए तो वो परिस्थिति आज नहीं है।
लेकिन लेफ्ट के दावे को जेडीयू ने तुरंत खारिज कर दिया। जेडीयू के महासचिव केसी त्यागी ने कहा, जनता दल यूनाइटेड तो सत्रह सीटों पर ही चुनाव लड़ेगा। जहां तक लेफ्ट का सवाल है तो पिछले चुनाव में लेफ्ट, कांग्रेस और आरजेडी साथ मिलकर लड़े थे, इसलिए लेफ्ट और कांग्रेस को बची हुई सीटों के बारे में आरजेडी से बात करनी चाहिए। जितनी चाहे सीटें आरजेडी से ले लें, उन्हें कोई एतराज नहीं होगा।
seat sharing को लेकर के भी कल नीतीश जी का वक्तव्य है कि इसको लेकर कोई विवाद नहीं है और बहुत जल्दी इसको निपटा लिया जाएगा। यूं भी जब हम एनडीए से अलग हुए थे, हम सत्रह सीटों पर उस समय चुनाव लड़े थे, जिसमें सोलह सीटों पर हमारे सिटिंग एमपी हैं और फिर हम UPA plus led by Lalu Yadav ji उसके साथ आए। तो लालू जी कांग्रेस और वामपंथी दलों को आपस में जो भी सीटों का शेयरिंग का फॉर्मूला होगा वो हमें कबूल होगा।
असल में बिहार में आरजेडी और जेडीयू ने मिलकर 40 सीटों के बंटवारे का फॉर्मूला तय कर लिया है। दोनों पार्टियों ने 16-16 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारने पर सहमति बना ली है और बाकी बची छह सीटें कांग्रेस और लेफ्ट के लिए छोड़ने का फैसला भी कर लिया है। लेकिन कांग्रेस कम से कम नौ सीटों पर लड़ना चाहती है और लेफ्ट पांच सीटों पर दावा कर रहा है। सीटें चालीस हैं। अगर सब अपने अपने दावे पर लड़े रहे तो समझौता कैसे होगा? यही हाल बंगाल में है। mamata banerjee तो सीटों के मुद्दे पर कांग्रेस की कमेटी से बात करने को भी तैयार नहीं है। ममता बंगाल में कांग्रेस के लिए सिर्फ दो सीटें देने को तैयार हैं, क्योंकि 2019 के चुनाव में कांग्रेस ने दो सीटें ही जीती थी। लेकिन कांग्रेस बंगाल में कम से कम दस सीटों पर लड़ना चाहती है। आज तृणमूल कांग्रेस नेता कुणाल घोष ने साफ साफ कहा, ममता ने बड़ा दिल दिखाकर 2019 का फॉर्मूला मान लिया है। अगर ममता 2022 असेंबली इलेक्शन को बेस मानती तो कांग्रेस को एक भी सीट नहीं मिलती। कुणाल घोष ने कांग्रेस को नसीहत दी, उतना ही खाना चाहिए जितना पचाने की क्षमता हो।
seat sharing का जो मुद्दा है वो चल रहा है। हमारा सुप्रीमो mamata banerjee वो देख रही है, प्रॉपर टाइम में वो हो जाएगा। हम लोग चाहते थे थर्टी फर्स्ट दिसंबर के पहले वो सब सॉल्व हो जाए, लेकिन कांग्रेस समाओ थोड़ा टाइम वो ले रहे हैं। तो उसका जो बात है वो हमारा टॉप लीडरशिप से शेयर कर रहे हैं, हम देखते हैं। और रही बात ये सीट की संख्या की, हम लोग कोई कमेंट नहीं करेंगे। लेकिन अब देखिए, चॉकलेट के दुकान पे बच्चे लोग दस चॉकलेट चाहिए, बीस चॉकलेट चाहिए ऐसे मांगते हैं, लेकिन उसका स्टोमक में वो खाने का कैपेसिटी ही नहीं है। तो इसीलिए कांग्रेस उसका जो बेस लाइन है उसको याद रखना चाहिए। असेंबली में वो अलग लड़के, वो वामपंथियों से लड़के, वो जो गठबंधन करके लड़के, वो जीरो मिला था उनको। तो इसीलिए बेसलाइन जीरो होना चाहिए, उसके ऊपर जो भी होगा वो ममता दीदी देख लेंगे।
कुणाल घोष की बात आपने सुनी, अधीर रंजन चौधरी जो कह रहे हैं कांग्रेस की तरफ से, ये सब सुनकर लगता है कि ममता के साथ कांग्रेस का समझौता होना मुश्किल है। अगर ममता थोड़ा और बड़ा दिल दिखाएंगी, कांग्रेस को एक दो सीट दे देंगी, तो फिर बात लेफ्ट फ्रंट को लेकर फंस जाएगी, क्योंकि ममता लेफ्ट के लिए कोई रियायत नहीं बरतना चाहती। और लेफ्ट पार्टीज ने भी कहा कि बंगाल में समझौता होना मुश्किल है, इसलिए बंगाल में भी एंटी मोदी मोर्चा एकजुट होगा, वहां भी कोई INDI Alliance लड़ेगा, इसकी संभावना कम है।